हेलो दोस्तों कैसो आप सब दोस्तों पहले मैं यहाँ पे Google AdSense केवल यूज करता था बट यहाँ पे केवल Google AdSense यूज करने से यहाँ पे Ad Limit का खतरा रहता था Google AdSense हमारा एकाउंट डिसेबल होने का खतरा रहता था बट यहाँ पे इन सभी चीजों को देखते हुए मैंने एक AdSense Network को जोईन किया जिसका नाम है adsvictory.com और मैंने adsvictory.com को यूज करना स्टार्ट कर दिया और यहाँ पे मैं देख रहता कि यह जो कंपनी है पेमेंट करती है नहीं और जैसे ही मुझे पेमेंट मिला मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ जी यहाँ दोस्तों मुझे पेमेंट मिल चुका है आप यहाँ पे देख सकते हैं पेमेंट आइडी और यहाँ पे डेट देख सकते हैं 31 जुलाई 2022 और status completed है और साथी साथ यहाँ पे एमाउंट आप देख सकते हैं लवक 412 डॉलर 93 सेंट का यहाँ पे हमें जो पेमेंट है वो मिला है और बैंक ट्रांसफर के थुरू यहाँ पे हमें पेमेंट मिल चुका है ठीक है इनके पास Google के साथ सा 30 प्लस एड पार्टनर्स हैं जो header bidding technology को यूज करते हैं और आपको high eCPM प्रोवाइड करते हैं जिससे आपकी earning काफी अच्छी हो जाती है बट यहाँ पे जो high eCPM है वो vary करता है वो आपके quality traffic पर depend करता है यहाँ आप अपने website के साथ साथ अगर आप app यूज करते हो यहाँ पे play store पे upload किये हो तो आप अपने app के लिए भी basically यहाँ पे join कर सकते हो और आप अच्छी earning कर सकते हो इनके support की बात करें तो इनका support काफी अच्छा है यहाँ पे आप देख सकते हैं WhatsApp और email के थूँ यहाँ पे आप इनसे support ले सकते हैं इनकी support टीम काफी अच्छी है और यहाँ पे यह form फिलब भी करके आप इन्हें direct contact कर सकते हैं और यह आपको working hours में reply देते हैं और इनका support काफी अच्छा है basically यहाँ पे इनकी जो team है transparent है और काफी cooperative है अब दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं adsvictory.com को join करने के लिए आपको requirement क्या क्या होने वाली है दोस्तों यहाँ आप Google AdSense यूज करते हैं और आपकी site approved है बट आपको earning नहीं हो रही है आपको traffic अच्छा आ रहा है तो यहाँ पे basically आप adsvictory को यूज कर सकते हो इसे join करने के लिए यहाँ पे 1 lakh monthly traffic होना चाहिए और यहाँ पे आप चाओ अगर आपके site पे minimum traffic 40-50 अजाग पर मन्त है तो भी आप apply कर सकते हो maybe आपको यहाँ पे approval मिल सकता है और adsvictory को use करने के लिए basically जो Google AdSense के rules वगेरा follow होते हैं वो यहाँ पे भी follow होंगे यानि कि इनकी policy similar है AdSense से अगर आप यहाँ पे अपनी site पे adult content share करते हो sexual content share करते हो और साथी साथ artificial यहाँ पे bots ट्रेफिक यहाँ पे भेजते हो self click करते हो तो यहाँ पे आपका जो account है वो Google AdSense की तरब से ban हो सकता है इसलिए यहाँ पे adult content, adult traffic और साथी साथ self click या bot traffic आपको अपनी site पे नहीं भेजना है otherwise यहाँ पे आपका Google AdSense ban हो जाएगा दोस्तों अगर आपके site पे traffic ही नहीं है एक्तम low traffic है और आपका Google AdSense अप्रू भी नहीं है ban है बिसिकलिए आपकी site के लिए तो आपको यहाँ पे basically apply नहीं करना है आपको कोई भी benefit नहीं मिलने वाला है अगर आप अपनी AdSense account से $1 से कम की भी earning कर रहे हो तो basically आपको यह adsvictory.com को join करने का benefit नहीं मिलेगा क्योंकि आप payment ही नहीं receive कर पाऊगे आपको तभी अपनी site को approval के लिए भेजना है जब आपके site पे 40,000 से लेके 50,000 तक के monthly traffic हो अगर आपकी website पर millions में traffic हो और आपका Google AdSense disabled हो गया हो तो यहाँ पे किसी special case में ही यहाँ पे आपको ads provide किया जा सकता है दोस्तों आप चलिए बात करते हैं कि आप adsvictory.com के लिए यहाँ पे sign up process कैसे complete करेंगे ठीक है तो यहाँ पे आपको सबसे पहले adsvictory.com पे आ जाना है basically adsvictory.com का जो link है आपको इस video के description में मिल जाएगा अब यहाँ पे देखिए आपको दो option मिल रहे हैं login और sign up तो सबसे पहले आपको sign up बटन पे click कर देना है आपको अपना account यहाँ पे basically सबसे पहले create करना होगा sign up करने के लिए basically आपको देखिए यहाँ पे form मिलेगा तो यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है username डालना है email डालना है और password आपको एक create कर लेना है then आपको confirm password वही password आपको दोबारा इसमें डालना है और आपको address डालना है और उसके नीचे आपको यहाँ पे choose country तो आप अपनी country यहाँ पे select करेंगे और उसके बार यहाँ पे आपको phone number डालना है और यहाँ पे देखिए monthly website app page view यानि कि आपके site पर monthly यहाँ पे traffic कितना है वो आपको डालना है ठीक है और उसके बाद यहाँ पे चूच करना है कि आपकी website है या app है तो यहाँ पे हमारा website है तो website आपको select करना है और आपको यहाँ पे website का यहाँ पे URL आपको paste कर देना है then आपको अपने website की category select कर लेनी है तो मेरे case में क्या है blog content blog है तो मैं content blog select करूँगा अगर आपकी tool site तो tool site आप select करोगे जो भी आपका news site होगा तो news आप select करोगे तो मेरा blog है तो मैं content blog select करूँगा और then आप यहाँ पे description लिखेंगे basically आपकी site मतलब किसे related है क्या करती है तो अपने site का यहाँ पे basically आपको description लिख देना है then आपको sign up button पे click करना है आपका account जो है यहाँ पे create हो जाएगा मैंने यहाँ पे अपना account create कर लिया है अब चली यहाँ पर फटाफट login करते हैं और देखते हैं कैसे यहाँ इनका dashboard वगरा work करता है then आपको यहाँ पे login करने के लिए आपको login बटन दिख जाएगा यहाँ पे login करते हैं और login करने के बाद आपने जो username और password यहाँ पे basically बनाया था वो आपको यहाँ पे enter कर देना है username पासवर्ट इंटर करने के बाद आपको simply login बटन पे click कर देना और जैसे ही आप login करोगे dashboard open होने के बार यहां पे आपको impression दिखेंगे आपके कितने ads के impression दिख रहे हैं आपको e-CPM यहाँ पे देखने को मिलेगा revenue देखने को मिलेगा और total यहाँ पे lifetime earning आपको देखने को मिलेगी ठीक है और उसके बाद यहाँ पे statistics में आपको यह graph दिखेगा और यहाँ पर last days 7 days का यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो this month का सेलेक्ट कर सकते हो तो यहाँ पर आपकी total earning जो है वो दिखने वाली है impression, eCPM और revenue यहाँ पर आपको graph के थुरू दिखेगा ठीक है उसके बाद आपको यहाँ website का option दिखेगा इस website का option पर आपको click करना है जैसे इस website का option पर आप आओगे तो यहाँ पर देख सकते हैं एक website मेरी यहाँ पर add है और आप चाहें तो new add कर सकते हैं add new website पर आपको click करना है add new website पे click करने बाद basically आपको यहाँ पे अपने website का URL यहाँ पे डाल देना है then आपको अपने blog की category select कर लेनी है तो यहाँ पे मैं content blog select कर ले और आपको कुछ description यहाँ पे add कर देना है अपने blog से related then आपको submit बटन पे click कर देना है और जैसे submit बटन पे click करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं website added successfully our team will review it shortly और यह review होने के बाद आपको यहाँ पे status दिख जाएगा यह active जब हो जाएगा तो आपको approval मिल चुका है ठीक है उसके बाद add code के थुरू आप जहाँ जहाँ add लगाना चाहते हैं implement कर सकते हैं ठीक है अब आपको यहाँ पे apps का option दिखेगा apps के option पे click कर देना है और जैसे ही आप apps के option पे click करेंगे then आपको reports का option दिखेगा इस report के option पे click करते हैं यहाँ पे आप अपने reports को filter कर सकते हैं last seven days अपने according यहाँ पे filter कर सकते हैं all website या किसी particular website को आप यहाँ पे select कर सकते हैं और साथी साथ आपको यहाँ पे basically यह last seven days की जो earning है वो आपको यहाँ पे show होगी ठीक है यहाँ पे देख सकते हैं earning सो हो रही है then आपको यहाँ पे payments वाले page पे जाना है payments वाले page पे जाने के बाद आपको available balance दिखेगा, pending payments दिखेगा और total कितना paid हो चुका है वो आपको यहाँ पे दिखने वाला है then आपका यहाँ पे payment information दिखेगा और यहाँ पे आपका payment details दिखेगा जिसमें आपको पैसे बगएरा मिलते हैं तो यहाँ पे जो payment आपने receive कर लिया है उसकी history आपको दिखेगी और यहाँ पे आप देख सकते हैं you can update payment details in setting page तो setting page में आप चलते हैं setting page पे जाने के बाद आप अपने personal information को यहाँ पे basically fill up कर सकते हैं जैसे user name, email, name, address, country, phone number उसके बाद आपको यहाँ पे monthly page view यह सब डालना है और save button पे आपको basically click कर लेना है आपका save हो जाएगा और थोड़ा सा scroll down आप करेंगे तो यहाँ पे आपको payment methods पूछा जाएगा यहाँ पे देख सकते हैं payment method आप PayPal में minimum $50 जैसे ही आप earn कर लोगे वो receive कर सकते हो bank transfer में भी minimum $50 इंडिया से अगर आप traffic लाए इंडिया के हैं आप basically तो minimum $50 में आप bank transfer भी कर सकते हो wire transfer अगर आपको चाहिए तो minimum $100 होना चाहिए और custom का भी यहाँ पे option दिया गया है तो यहाँ पे basically आपको अपना payment bank account details add कर देना है अपना नाम अगरा add कर देना है और उसके बाद आपको इस account में आपको जो आपका पैसा है जो आप earn कर रहे हो वो receive हो जाएगा ट्रांसफर हो जाएगा पूरा payment details वगेरा add करने के बाद just आपको save button पे click कर देना है और आपका जो payment details है वो add हो जाएगा और time to time आपको payment जो है मिलता रहेगा दोस्तों यहाँ पे final conclusion की बात कर लेते हैं basically यहाँ पे team जो है review करती है आपकी site को और जैसे है यहाँ पे review कर लेती है तो आपको ads.txt file send करती है और यह 3-5 दिन लग जाते हैं approval होने में और approval होने के बाद आपको यहाँ पे high cpm rates मिलेगा और adsvictory.com other adx network से काफी better है और दोस्तों यदि आपको ads limit का खत्रा नहीं चाहिए adsense disable होने का खत्रा नहीं चाहिए तो then आपको adsvictory.com को जोईन करना चाहिए इससे आपकी earning भी boost हो जाएगी और आपके adsense account पे किसी भी प्रकार का खत्रा भी नहीं रहेगा I hope यह video आपको helpful लगा होगा अगर यह video आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटा फट चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो